इस वीडियो को आगे बढ़ाते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं routing. routing को समझने के लिए एक बहुत ही बेहतरीन वेबसाइट है, आपको उस वेबसाइट के बारे में मैं बता देता हूँ। ये है react राउटर डॉट कॉम, ठीक है। यहाँ पे आपको बहुत कुछ जानने का जानने को मिलेगा, तो आप ये जा सकते हैं, ये देख सकते हैं। तो चलिए इसके बारे में हम कोड के माध्यम से समझते हैं। तो routing के लिए सबसे पहले राउटर, राउटर के अंदर आपको राउट जो है डिफाइन करना होता है, ठीक है। बट यहाँ पे आप नोटिस कीजिएगा कि हमने साइड बार यूज किया गया है, वहाँ साइड बार में कई सारे लिंक हैं। तो अगर आप हमारे कोड पे जाइए तो साइड बार में दो लिंक है बेसिकली, ठीक है। तो जब हम इस पर क्लिक कर रहे हैं तो उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे चेंज हो रहा है ये कंपोनेंट, बट ये स्टैटिक है। चलिए ये तो समझ गए। अब क्या है कि साइड बार ओपन हो गया, और साइड बार में अगर आप ये पाथ अगर डालेंगे तो ये कंपोनेंट ओपन होगा, ये बेसिक अगर राउट अगर डालेंगे, नेविगेट करेंगे तो ये कंपोनेंट ओपन होगा, और कारपेंट्री अगर राउट अगर डालेंगे तो ये कंपोनेंट ओपन होगा, ठीक है। तो ये तो सही से अभी काम कर रहा है। चलिए साइड बार में देखते हैं कि हमने कैसे इसको मैनेज किया। तो साइड बार एक कंपोनेंट है, ठीक है, साइड बार एक कंपोनेंट है। अब चलिए साइड बार कंपोनेंट को देखते हैं। तो कंपोनेंट में जाएंगे क्योंकि कंपोनेंट फोल्डर के अंदर साइड बार हमने बनाया है। ओके, तो यहाँ पे आप नोटिस कीजिएगा ये क्लास कंपोनेंट है। React में दो टाइप का कंपोनेंट होता है, एक है फंक्शनल कंपोनेंट और दूसरा है side class component. Class component थोड़ा बहुत ज़्यादा आपको एडवांटेज देता है, तो ज़्यादा केस ज़्यादातर केसेस में आप क्ला, क्लास कंपोनेंट यूज करते हैं। बट वहाँ पे जहाँ पे ज़्यादा लॉजिक नहीं लिखना है वहाँ पे फंक्शनल कंपोनेंट यूज कर सकते हैं, उसमें कोई भी तरह का इशू नहीं आएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कंस्ट्रक्टर में हम प्रॉप्स यूज किए हैं। इसका मतलब ये है कि कोई भी प्रॉपर्टी, कोई भी प्रॉप्स, लाइक एक, एक आप फंक्शन समझ लीजिए, एक फंक्शन क्या करते हैं कि मान लीजिए कि अगर एक लॉजिक है, लॉजिक को अगर 10 बार अगर यूज करना है तो क्या करते हैं, आप एक फंक्शन में डाल देते हैं और फंक्शंस को हर जगह कॉल कर देते हैं, यही करते हैं। तो उसको रीयूजेबल बनाने के लिए आप फंक्शन करते हैं, लिखते हैं। उसी तरह से React में भी कंपोनेंट जब बनाते हैं तो इसको कई जगह पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जैसे फंक्शंस में आर्गूमेंट होते हैं, आर्गूमेंट अगर आप पास करिएगा तब जाकर वो आर्गूमेंट को लेकर आपका ऑपरेशन करेगा, और ये डिपेंड करता है आर्गूमेंट के ऊपर, आप क्या आर्गूमेंट पास कर रहे हैं, उसी आर्गूमेंट के अकॉर्डिंग आपको आउटपुट मिलेगा। सेम चीज़ यहाँ पर भी होता है। अगर कुछ चीज़ अगर आप पास कर, करना चाहते हैं एज आर्गूमेंट एक फंक्शंस में, सेम चीज़ जो है यहाँ भी कर सकते हैं, बट यहाँ पे उस टर्म को ना प्रॉप्स बोलते हैं, ठीक है, उसको प्रॉप्स समझिए। अब React में जो है प्रॉप्स और स्टेट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कीवर्ड है, आपको थोड़ा जानना पड़ेगा ये प्रॉप्स क्या है, स्टेट क्या है। ये कीवर्ड एक्सटेंसिवली इस्तेमाल किया जाता है और यूज किया जाता है React में, तो इसे पता होना चाहिए। ये रहा प्रॉप्स, यानी कि कोई भी चीज़ अगर आप पास कर रहे हैं, जैसे कि आप ये साइड बार है, आप ऐप डॉट जे एस में जाइए, तो कुछ चीज़ जैसे प्रॉप्स में यहाँ पे पास कर सकते हैं। ये जो कंटेंट है ना वो भी प्रॉप्स में ही आता है, ठीक है। चलिए प्रॉप्स तो आ गया, पास कर दिए, बट क्या होता है ना, फंक्शनल क्लास कंपोनेंट को वर्क कराने के लिए देखिए ये कंपोनेंट को एक्सटेंड किया गया है, ठीक है। ये कंपोनेंट React के द्वारा से आ रहा है, इसमें कुछ कोड लिखे हुए हैं जो React ने लिखे हुए हैं। तो अब क्या है कि इसको सही से काम कराने के लिए जो प्रॉप्स आप लिए उस प्रॉप्स को मेन कंपोनेंट को यानी कि पेरेंट क्लास को देना पड़ेगा। तो ये पेरेंट क्लास हो गया कंपोनेंट, पेरेंट क्लास को आपने कुछ जो प्रॉप्स है वो दे दिए। अब जो है आप वहाँ से कुछ भी चीज़ों को एक्सेस करेंगे उस कंपोनेंट से, क्योंकि देखिए एक्सटेंड करने का मतलब क्या हो गया कि जो जो भी फंक्शनलिटी है आपका पेरेंट कंपोनेंट में वो इनहेरिट हो गया चाइल्ड कंपोनेंट में। तो पेरेंट कंपोनेंट क्या है, कंपोनेंट, उसका नेम, सॉरी पेरेंट क्लास क्या है कंपोनेंट, एंड चाइल्ड क्लास क्या है साइड बार। तो पेरेंट क्लास से को इनहेरिट कर लिए प्रॉपर्टी और मेथड को चाइल्ड क्लास में, बट पेरेंट कंपोनेंट में कुछ चीज़ें चाहिए, डिपेंडेंसी है। तो डिपेंडेंसी क्या है, वो है प्रॉप्स। जो प्रॉप्स आप पास कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं इस क्लास में, साइड बार क्लास में, सेम चीज़ पास करना पड़ेगा। उसको पास करने के लिए सुपर कीवर्ड यूज करते हैं। तो कुछ नहीं है, कंस्ट्रक्टर बहुत ही बेटर प्लेस होता है। अगर क्लास ये कॉल होगा तो जब भी कॉल होगा या फिर ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे इसका, तो ये चीज़ जो है ना पहले कॉल होता है, ठीक है, इस क्लास का। तो यहाँ पे कंस्ट्रक्टर में आप प्रॉप्स पास किए और सुपर में फिर से इसको सेंड कर रहे हैं पेरेंट क्लास को, और पेरेंट क्लास क्या है, कंपोनेंट, जो React प्रोवाइड करता है, React ने लिखा हुआ है। ओके, अब यहाँ क्या है, स्टेट। अब स्टेट क्या है, अब देखिए ये इस क्लास का एक वेरिएबल मान लीजिए, एक स्टेट है वेरिएबल, और इसका ज़्यादा कोड आपको React out of the box लिख दिया है, मतलब कंपोनेंट के अंदर लिख दिया है, बोल दिया है कि स्टेट एक ऑब्जेक्ट है, अब उसमें जो भी तुम डालना चाहते हो डाल दो, हम उसको मैनेज कर लेंगे, देख लेंगे। तो इसीलिए ये है स्टेट। स्टेट में जो कुछ भी लिखना है, जैसे कि पाथ नेम डाल दिया मैं, जो कुछ भी डालना है यहाँ पे मैं डाल दूंगा, ये काम करेगा, ठीक है। ये React समझेगा कैसे काम करता है। बट ये जनरली स्टेट में कुछ भी चीज़ डाल देंगे तो आप एक्सेस कर सकते हैं इस कंपोनेंट, इस कंपोनेंट मतलब इस क्लास में, क्लास का नेम है साइड बार, इसे कंपोनेंट भी बोलते हैं क्योंकि ये क्लास कंपोनेंट है। अगर फंक्शनल कंपोनेंट में फंक्शंस रहते हैं, यहाँ पे क्लास कीवर्ड यूज किया गया है, ये कंपोनेंट ही है, ठीक है। क्लास बोले कंपोनेंट बोले एक ही चीज़ है, कंफ्यूज मत होइएगा। तो ये हो गया कंपोनेंट। इस कंपोनेंट में इसको एक्सेस हम कर सकते हैं। इसको एक्सेस करने के लिए दिस कीवर्ड यूज करना पड़ेगा, जैसा कि आपको पता है कि क्लास में दिस कीवर्ड यूज करना पड़ता है। ये सिंपल फंडा है। बट यहाँ पे आप नोटिस करेंगे ये फ्रैगमेंट क्या है। अब देखिए अब क्या है कि लाइफ साइकिल के अंदर एक रेंडर मेथड आता है, ठीक है। रेंडर मेथड रेंडर करता है, एक रियल डॉम होता है और एक वर्चुअल डॉम होता है React में, तो कंपैरिजन होते रहता है और जो भी चीज़ को अपडेट करना होता है वही पार्टिकुलर चीज़ अपडेट होता है, ये जैसा कि आपको पता है React में। बट यहाँ पे रेंडर मेथड रेंडर करता है उस चीज़ को। तो अगर आप स्टेट में कोई भी चीज़ को बदलाव करेंगे, कुछ भी चीज़ चीज़ डालेंगे, अपडेट करेंगे, कुछ भी चेंजेस करेंगे, तो रेंडर मेथड फिर से कॉल हो जाएगा और वो जो जो भी चीज़ें यहाँ पे लिखा हुआ रहेगा वो कंपैरिजन करने के बाद रियल डॉम और वर्चुअल डॉम आपके ब्राउज़र में डॉम में दिखा देगा, जो भी लेटेस्ट चेंजेस है उसको वहाँ पे अपीयर करा देगा, ठीक है। तो ये रहा रेंडर मेथड। तो ध्यान रहे ये फिर कब री रेंडर होता है, कब फिर से कॉल होता है, जब हम स्टेट के वैल्यू को चेंज करते हैं, अपडेट करते हैं, किसी भी तरह का मॉडिफिकेशन करते हैं। तो ये हमारा साइड बार है, ये रेंडर होगा। रेंडर क्या होगा, रिटर्न कर रहे हैं। बट ये जो एच टी एम एल जो कोड दिख रहा होगा ये इसको बोलते हैं जे एस एक्स, क्योंकि यहाँ पे क्लास नहीं है, यहाँ पे क्लास नेम एन कैपिटल ऐसे करके लिखा हुआ है। तो ये डेफिनेटली मिलता जुलता तो है एच टी एम एल से, बट एग्जैक्ट एच टी एम एल नहीं बोलते हैं। यहाँ पे जो कीवर्ड इस्तेमाल करते हैं वो है आ, यहाँ पे है जे एस एक्स, ठीक है। तो यहाँ पे जे एस एक्स कीवर्ड इस्तेमाल करते हैं, इस, इसको बोलते हैं, ठीक है। ये एच टी एम एल जैसा ही है, थोड़ा सा अलग है, विचित्र टाइप का दिख रहा होगा, ठीक है, ये समझ गए। बट यहाँ पे जो है ओपनिंग और क्लोजिंग टैग के अंदर ये जो है बाइंड होना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ओपनिंग ओपनिंग और क्लोजिंग टैग के अंदर ये बाइंड रहेगा। तो हम फ्रैगमेंट यूज कर सकते हैं। अगर डिवीजन के अंदर अगर बाइंड करना चाहते हैं तो इट्स ओके, अगर नहीं करना चाहते हैं तो फ्रैगमेंट यूज कर सकते हैं। फ्रैगमेंट React से इंपोर्ट करना पड़ेगा, इसके अंदर बाइंड कर सकते हैं, या फिर ये वाला सिंटैक्स भी लिख सकते हैं। ये वाला देखिए, ये हो गया ऐसे, और ये सेल्फ ये वाला ऐसे भी कर सकते हैं। इसके अंदर भी आप कुछ भी लिख सकते हैं, ये भी ऑप्शन है। तो तीन ऑप्शन है। React क्या बोलता है कि ये जो कोड है जे वो किसी टैग के अंदर बाउंड होना चाहिए, तो फ्रैगमेंट के अंदर बाउंड कर दीजिए, डिव के अंदर बाउंड कर दीजिए, या फिर वो जो सिंटैक्स बताया उसके अंदर बाउंड कर दीजिए। तो उसके अंदर आप बाइंड कर सकते हैं, उसके अंदर इनक्लोज कर सकते हैं। तो ये रहा, ये फ्रैगमेंट के अंदर इनक्लोज है, ये तो आप समझ गए। अब देखिए इसमें जो है नौ लिंक, नौ लिंक क्या है भाई, तो देखिए ये साइड बार है, साइड बार का चीज़ ये यहाँ पे है लिखा हुआ, और ये मेन, मेन का चीज़ कहाँ लिखा हुआ है, मेन का मतलब ये वाला पार्ट है, ये सारा पार्ट जो है मेन में आ गया, साइड बार और मेन। अब साइड बार में दो ही चीज़ है यहाँ पे, एक है नो लिंक। नो लिंक क्या है इसको समझते हैं। देखिए routing अगर आप यूज कर रहे हैं तो लिंक भी यूज कर सकते हैं। नो लिंक इसलिए क्योंकि ये नेविगेशन के लिए है। क्या होता है कि अगर ये एक्टिव है तो इसको जो है बोल्ड कलर में, बोल्ड लेटर में दिखाना है, बोल्ड दिखाना है, और ये एक्टिव नहीं है तो थोड़ा फेड कलर में दिखाना है। तो इसको कैसे मैनेज कीजिएगा, या इसको एक्टिव करना है इनएक्टिव करना है तो इसको कैसे मैनेज कीजिएगा, इसीलिए नेविगेशन लिंक हम लोग नैव लिंक यूज करते हैं। ये आता है ये वेबसाइट, अधिक जानकारी के लिए ये वेब, वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। इसमें एक एक चीज़ डॉक्यूमेंटेशन अच्छे से दिया गया है। देखिए अब यहाँ पे पढ़ते हैं कुछ थोड़ा सा। A special version of link that will add style attribute to the render element when it's match the current URL. Current URL अगर वो मैच करेगा तो ये लिंक में एक एडिशनल ये स्टाइल एट कुछ स्टाइलिंग एट्रीब्यूट ऐड करता है, like active class name, active style, और भी बहुत सारे बहुत सारे हैं, आप देख सकते हैं, बाद में देखिएगा। ठीक है, आप इसमें अंदर मैं नहीं जा रहा हूँ। स्ट्रिक्ट है, इज एक्टिव, एक्टिव है कि नहीं, इतना सारे चीज़ें यहाँ पे देख, लोकेशन, बहुत सारे चीज़ें हैं, ये सब देख सकते हैं। तो इसीलिए जो है हम लोग नो लिंक यूज किए हैं, हालांकि लिंक भी यूज कर सकते थे, बट नो लिंक में देखिए ये सब फायदा है। इज एक्टिव, एक्टिव है कि नहीं तो हम ये चेक कर रहे हैं। ये एक मेथड कॉल किए, मेथड बुलियन वैल्यू में हमको रिटर्न करेगा, हालांकि वो अभी नहीं किया गया है, इसको इग्नोर कीजिए क्योंकि हमारा मेन फंडा है फॉर्म को समझना, तो ये जस्ट बेसिक चीज़ मैं बता रहा हूँ। तो ये बुलियन में वैल्यू करेगा, उसके अकॉर्डिंग ये एक्टिव और इनएक्टिव रहेगा। ओके, ये समझ गए साइड बार का। अब आता है मेन। अब मेन में कंसीडर कीजिएगा कि एक हेडर भी है, उसके बाद कंपोनेंट वगैरह रेंडर हो रहे हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि ये तो साइड बार हो गया, अब मेन आ जाते हैं। अब मेन में क्या है कि जो साइड बार है, ये वाला चीज़ देख रहे हैं, ये अपर वाला हो गया, ऊपर में जो दिख रहा है, ऊपर में क्या है, एडमिन नेम, बस एडमिन नेम है, यही अपीयर हो रहा है। हालांकि आप कुछ भी डाल सकते हैं, कोई बहुत सारे लिंक भी दे सकते हैं, कुछ भी डालिए, कोई इशू नहीं है, बट हम तो डेमो के लिए मैं बना रहा हूँ, इस थोड़ा एप्लीकेशन को समझना है, फॉर्म को समझना है, इसीलिए हमने एडमिन नेम लिख दिया, कुछ भी ऐसे ही, ताकि आइडेंटिफाई करने के लिए। तो ये एडमिन नेम आ गया यहाँ से, ये ख़त्म हो गया कहानी इसका। अब उसके बाद इस ऊपर वाले के बाद नीचे जो रेंडर हो रहा है वो वाला पार्ट आ गया यहाँ पे, this dot prop dot children.
इसका मतलब क्या है कि देखिए इंडेक्स डॉट जेएस में आप गए और ये वाला जो पार्ट है, सॉरी ऐप डॉट जेएस में गए और ये जो पार्ट है, ये जो routing वर्क कर रहा है, ये हो गया चिल्ड्रेन। अब ये वाला चीज़ वहाँ पे अपीयर होगा। अब ये क्या है कि डिपेंड करता है कौन सा अपीयर होगा, तो जो राउट मैच करेगा, जो नेविगेट करेंगे यूआरएल में, जो मैच करेगा राउट, वही कंपोनेंट ओपन होगा। तो अगर ये वाला किया बेसिक, तो बेसिक इन्फो कंपोनेंट लोड होगा, कारपेंट्री तो कारपेंट्री कंपोनेंट लोड होगा। समझ गए आप? तो जो आप देख सकते हैं जो राउट यूज कर रहे हैं वही कंपोनेंट यहाँ पे ओपन हो रहा है इस जगह पे, इस पोर्शन में, ये पोर्शन में। समझ गए? तो ये देखिए बेसिक इन्फो है, बट आई होप कि आपको ये चीज़ समझ में आ गया कि कैसे routing वर्क कर रहा है। अब हम आ, ये कंपोनेंट अगर ये राउट डालते हैं, जैसे अभी क्या है राउट देखते हैं, बेसिक, बेसिक में कौन सा कंपोनेंट ओपन हुआ, तो वह component basic info. Basic info एक कंपोनेंट है जो कि इंपोर्ट किया गया है ऊपर में, देख सकते हैं। ये अनदर कंपोनेंट है, ये रेंडर हो रहा है और इसी कंपोनेंट में इस टाइप के Complex फॉर्म बने हुए हैं। तो उसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। अभी के लिए आप इतना समझ गए, बहुत बढ़िया। धीरे धीरे समझेंगे, थोड़ा आराम कर लीजिए, थोड़ा रेस्ट ले लीजिए, फिर आगे हम बढ़ेंगे, ठीक है। तो ये रहा राउट और यहाँ पे अपीयर हो रहा है क्योंकि आपने चिल्ड्रेन को यहाँ पे लोड किया है इसके नीचे, ये वाला जो हेडर है उसके नीचे। So thank you, thank you for watching. अब मैं रखता हूँ।